ओम शान्ति हम आत्माएं जब अपनी जर्णी शुरू करती हैं तो इस जर्णी की शुरुवात में हम सातों गुणों से संपन्न हैं आत्मा के सात गुण या सेवन इनेट कॉलिटीज हैं सुख, शान्ति, आनंद, प्रेम, पवित्रता, ज्यान और शक्तियां आत्मा जब इन सातों गुणों से संपन्न है तो सतों गुणी आत्मा कहलाती है लेकिन जैसे जैसे हम अपनी जर्णी में आगे बढ़ते हैं आत्मा में इन गुणों की कमी होने लगती है जैसे एक मुबाइल है जो सुबह फुली चार्जट है लेकिन क्योंकि आप उसे दिन में यूज करते हैं तो बैटरी डिप्लीट होते जाती है और फिर दिन के एंड में मुबाइल आपको सिगनल देता है कि अब बैटरी को फिर से चार्ज करने की जरूरत है उसी तरह से हम आत्माएं जो आज दुख और अशांती को अनुभव कर रही है ये कहीं न कहीं सिगनल है कि हमें स्वयम को इन गुणों और शक्तियों से भरने की आवशक्ता है जैसे अगर चाबी आपने घर पे खोई है और आप उसको बाहर ढूंडें क्योंकि बाहर लाइट है तो क्या चाबी आपको मिलेगी? नहीं मिलेगी न? उसी तरह से हम आत्माएं इन गुणों और शक्तियों को जो मुझ आत्मा का स्वधर्म है इसे कहीं न कहीं बाहर ढूंड रही है जैसे हमें लगता है कि वो हमसे प्यार से बात करें हम यहाँ जाएंगे तो हमें शांति का अनुभव होगा हम यह ले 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 तो हमें खुशी होगी तो कहीं न कहीं मैं आत्मा अपने स्वधर्म को बाहर कहीं ढूंड रही हूँ और क्योंकि फिर हमें उन गुणों का स्थाई अनुभव नहीं हो पाया तो आत्मा और ही अपनी जर्नी में डिपलीट होते गई और फिर हम कई न कई इन गुणों और शक्तियों को और ही डिप्लीट होता महसूस करने लगे आज हम आत्मा इन गुणों और शक्तियों में इतना डिप्लीट हो गई है कि हमारे लिए दुखी होना, हर्ट होना ये बहुत आसान हो गया है कोई छोटी सी बात को लेकर भी हम बहुत सादा hurt create कर सकते हैं और कई दिनों तक उस दर्थ में रह सकते हैं क्यों? क्योंकि आत्मा में इन गुणों की शक्तियों की कमी हो गई है और उसमें healing capacity नहीं रही है तो यदि मुझे अपने emotions को heal करना है तो बहुत जरूरी है कि मैं स्वयम को इन गुणों और शक्तियों से भरपूर करूँ जैसे यदि शान्ती का अनुभव मैंने किया तो automatically अशान्ती गायब हो जाएगी उसी तरह से जब खुशी का अनुभव मैंने किया तो दुख का तो नामों निशान नहीं रहेगा जैसे एक रूम में अंदकार है तो आप अंदकार को भगाने के लिए क्या करेंगे लाइट का switch on करेंगे उसी तरह से यदि आज हम दुख शान्ती का अनुभव कर रहे हैं तो हमें गुणों और शक्तियों की light का switch on करना है और वो on करने का तरीका है राजयोगा meditation राजयोगा meditation में हम वो संकल्प क्रिएट करते हैं जो अनुभव हम अपने जीवन में करना चाहते हैं जैसे अभी हम एक संकल्प क्रिएट करें कि मैं आत्मा हूँ ही शांत स्वरूप ये एक संकल्प हमें शांती का अनुभव कराएगा और आत्मा में उस शांती के कारण healing होते जाएगे एक संकल्प हम क्रिएट करें जैसे मैं हूँ ही सुख से संपन्न आत्मा जैसे ही ये संकल्प क्रिएट किया सुक्ष का अनुभव हमने किया और आत्मा पे उस सुक्ष का जो संसकार है वो REMERS हुआ इस तरह से हम राज-योगा में इन सातों गुणों को संकल्प create करके उनको अनुभव करते हैं और उन संसकारों को REMERS करते हैं जितना जितना ये सातों गुणों के आधार पर आत्मा हील होती है उतना ही इन गुणों और शक्तियों को अनुभव करना सारे दिन में हमारे लिए सहज हो जाता है और फिर जीवन की बातों में, जीवन के परिस्थितियों में जो हम negative अनुभव करते हैं आप देखेंगे आप उनको बहुत सहज रीती overcome कर पाते हैं क्यों? क्योंकि आत्मा में इन गुणों और शक्तियों की healing power है जिससे वो शांती, खुशी, शक्ती का अनुभव कर सकती है और उन्हें create कर सकती है स्वयम के लिए तो चलिए, अब हम इन शक्तियों और गुणों को स्वयम में अनुभव करके आत्मा के इन original संसकारों को re-emerge करते हैं थोड़ा सा समय आपके स्वयम के लिए तो चलिए, अपने मन को तयार करते हैं एक आंतरिक यात्रा के लिए ऐसी यात्रा जिसमें मैं आत्मा अपने सातों कुणों को संपूर्ण रीती अनुभव कर सकती हूँ अब एक संकल्प करें मैं ग्यान स्वरू आत्मा हूँ ग्यान अर्थात समझ स्वयम को जानना और स्वयम को समझना और मुझ आत्मा की यूमन जर्नी को जानना मैं इस सत्य ज्यान से संपन आत्मा हूँ मैं पवित्र स्वरू आत्मा हूँ जैसे प्योर गूल्ड में कोई अलोई मिक्स नहीं वैसे ही मुझ आत्मा में भी कोई अफकुन की अलोई मिक्स नहीं I am completely pure being मैं शान्त स्वरू आत्मा हूँ इस एक संकल्प से उस गहरी शान्ती का अनुभव करें मैं असीम शान्ती में समाते जा रही हूँ मैं प्रेम स्वरू आत्मा हूँ स्वयम के प्रती उस नेह को महसूस करें मैं सुख स्वरू आत्मा हूँ कुछ पल उस आत्मिक सुख को महसूस करें मैं आनंद स्वरू आत्मा हूँ अती इंद्रिय आनंद को अनुभव करें वो आनंद जो इस आत्मिक स्थिती में मैं आत्मा अनुभव कर सकती हूँ जो स्थाई और सदा है क्यूंकि ये आनंद की फीलिंग मुझ आत्मा की ओरिजिनल इनेट क्वालिटीज में से एक है मैं शक्ती स्वरू आत्मा हूँ शक्तियों से संपन्न किरने मुझ आत्मा से चारो और फैल रही है मैं आत्मा इन सातों गुणों को संपूर्न रीती अनुभव कर पा रही हूँ इस अनुभव में कुछ और पल बिताते इन गुणों को संपूर्न रीती स्वयम में भरते महसूस करें कि ये सातों गुण मुझ आत्मा से चारो और फैल रहे हैं तो जैसे आपने अभी इन गुणों और शक्तियों को स्वयम में अनुभव किया सारे दिन में बीच पीच में कुछ समय निकाल कर हम इन गुणों और शक्तियों को स्वयम में क्रियेट करें और इन्हें अनुभव करें तांक यू, ओम शान्ती अनुभव झाल